दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप नवंबर के महीने में कौन सी सब्जियां लगा सकते हैं जो कि स्पेशली सर्दियों की सब्जियां हैं, और इन्हें अगर आपने अक्टूबर में नहीं लगाया है तो अभी भी सही समय है नवंबर का, आप अभी भी ये सारी सब्जियां लगा सकती हैं। मैंने मेरे गार्डन में लगभग उनमें से ज़्यादातर सब्जियों को लगा रखा है, तो मैं आपको उन सब्जियों के पौधों के बारे में भी बताऊंगा और साथ में उन्हें कैसे लगाना है, किस तरह के ग्रो बैग में लगाना है और क्या-क्या सावधानी रखनी है, वो सारी चीज़ें बताऊंगा। प्रैक्टिकली नॉलेज आज आपको मिलेगा इस वीडियो में कि नवंबर के महीने में कौन सी सब्जियां बोई जाती हैं, कौन सी सब्जियों के बीज लगाए जाते हैं और आपको अभी कौन-कौन सी सब्जियां लगानी चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं terrace and gardening YouTube channel. यदि आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जब भी इस तरह का वीडियो लेकर आऊँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों, नवंबर के महीने में ज़्यादातर अक्टूबर के महीने में जो सब्जियां लगाई जाती हैं वही सब्जियां अभी भी लगाई जाएंगी। स्पेशली कुछ सब्जियां बढ़ जाती हैं जैसे कि मेथी और मटर। ये दो सब्जियां आप नवंबर से शुरू कर सकते हैं लगाना, क्योंकि ये काफ़ी कम समय में आ, कम temperature में होती हैं और इन्हें अगर आप ज़्यादा temperature में लगाएंगे तो अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो हमारी पहली सब्जी है नवंबर के महीने की वह है टमाटर। टमाटर सर्दियों में बहुत अच्छे से हमारा उग जाता है और उसमें बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलने वाला है जब आप इस तरह से टमाटर लगाएंगे नवंबर के महीने में। टमाटर को लगाने के लिए पहले इसके पौधे तैयार करने होते हैं, तो आप सामने देख रहे हैं ये हमारे टमाटर के पौधे ऑलरेडी तैयार हैं। ये पौधे तैयार होने में लगभग 25 से 30 दिन तक का समय लग जाता है बीज लगाने के बाद, और फिर जब पौधे इतने बड़े हो जाएं तो आप उन्हें इस तरह से बड़े ग्रो बैग में ट्रांसफ़र कर दीजिए। इसके लिए ग्रो बैग की साइज़ आपको सबसे छोटा साइज़ में बताऊं तो 12 बाई 12 इंच लेनी है और 15 बाई 15 इंच में बहुत अच्छा जो है टमाटर और ग्रो होता है, उग जाता है। और साथ में देखिए ये जो आप ग्रो बैग देख रहे हैं ये तीन फीट बाई तीन फीट का ग्रो बैग है, इसकी हाइट एक फीट है। इसमें हमने नौ टमाटर के पौधे लगाए हैं। इस तरह के ग्रो बैग में भी टमाटर लगाने में हमें बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। दूसरी जो हमारी सब्जी है वह है मिर्च। आप अभी मिर्च लगा सकते हैं। मिर्च में आप अभी नॉर्मल जो हरी मिर्च है उसे लगा सकते हैं और शिमला मिर्च भी लगा सकते हैं। ये हमारी चिली अचारी है और हमने शिमला मिर्च भी लगाई है, उसे भी हम अभी आपको आगे दिखाएंगे। तो मिर्च भी आप सेम तरीके से लगाएंगे, पहले इसके पौधे बनाएंगे और फिर इसे इस तरह के ग्रो बैग में लगा देंगे। यह ग्रो बैग 12 बाई 12 इंच का है और इस तरह से मिर्च लगाने के लगभग सत्तर से अस्सी दिन बाद आपको मिर्च तोड़ने को मिलने लगेंगी। अभी मैं आपको दिखाऊंगा जो नई मिर्च हमने लगाई हुई है। तीसरी सब्जी है हमारी बैगन। बैगन को भी आप अभी लगा सकते हैं नवंबर के महीने में, और बैगन तो साल भर लगाया जा सकता है। और जो आप ये सामने देख रहे हैं, देखिए ये हमारा ब्लैक बैगन है, आप देख सकते हैं इसकी आ, कितने अच्छा हमें इसका फल मिला है और काफ़ी बैगन हो रहे हैं। तो अभी आप बैगन लगा सकते हैं, मेथड सेम है, आपको पहले इसके पौधे बनाने होंगे और फिर आप इसे लगा देंगे इस तरह के बड़े ग्रो बैग में, जैसे कि मैंने 15 बाई 15 इंच का ग्रो बैग लिया है बैगन लगाने के लिए। इसके बाद बात करें तो कुछ रूट वेजिटेबल की, तो रूट वेजिटेबल में आप अभी लगा सकते हैं चुकंदर। ये सामने जो आप देख रहे हैं ये चुकंदर लगी है और चुकंदर को भी आप अभी लगा सकते हैं, बहुत अच्छा समय है। अभी से आप चुकंदर लगाना शुरू कर देंगे तो लगभग 30 से 45 दिन बाद आपको यहाँ से चुकंदर उखाड़ने को धीरे-धीरे शुरू हो जाएगी, मतलब मिलने लगेगी। लगभग 45 से 60 दिन लगते हैं पूरी तरह से चुकंदर को मैच्योर होने में। चुकंदर के बाद हमने लगाई है यहाँ पर गाजर, तो गाजर भी रूट वेजिटेबल है, गाजर लगाई हुई है। तो ये देखिए ये गाजर है और गाजर के बीज बिल्कुल उगते ही जा रहे हैं। गाजर को लगाएं तो ग्रो बैग लीजिए इस तरह से चौड़ा और उसकी हाइट हो लगभग 12 इंच। तो ये 24 बाई 12 इंच का ग्रो बैग है और इसमें हमने गाजर लगाई हुई है। इसके बाद यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं तो ये लगी हुई है हमारी मूली, रेडिश, रेडिश वाइट लॉन्ग। और लंबी मूली को लगाने के लिए ग्रो बैग की गहराई ज़्यादा लें, जैसे कि हमने यहाँ पे लिया है। ये लगभग 24 बाई 12 इंच का ग्रो बैग हमने लिया है और इसमें हमने लगा दी है मूली। और अब देखिए मूली के पत्ते इतने बड़े हो गए हैं, अब इसमें धीरे-धीरे मूली बनना शुरू हो जाएगी। इस तरफ बात करें तो यहाँ पे हमारी फ्रेंच बीन्स लगी है, तो आप अभी फ्रेंच बीन्स को भी लगा सकते हैं। ये देखिए हमारे तीन फ्रेंच बीन्स के पौधे यहाँ पर लगे हुए हैं, तो फ्रेंच बीन्स भी आप अभी लगा सकते हैं। इसके बाद यहाँ मैं आपको दिखाऊं तो मेथी, ये जो आप देख रहे हैं ये मेथी है और मेथी लगाने का बिल्कुल सही समय आ गया है। अभी आप मेथी लगाएंगे तो बेस्ट रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि अभी मेथी काफ़ी अच्छे से उगेगी और temperature भी अब मेंटेन होने लगा है। लगभग 20 से 25 डिग्री temperature में मेथी काफ़ी अच्छा हमें रिजल्ट देती है। मेथी के बाद आप अभी लगा सकते हैं लहसुन और प्याज। आप सामने देख रहे हैं तो ये हमने लहसुन लगाया है और इसे हमने घर में जो लहसुन आता है खाने के लिए उसी से लगाया है। तो अब इसमें लहसुन बाद में बनेगा। लहसुन अभी देखिए उगाए हैं और इसकी जो पत्तियां हैं वो बाहर आने लगी हैं। तो नवंबर के महीने में आप लहसुन भी लगा सकते हैं। इसके बाद जो सबसे ख़ास सब्जी है, मतलब कह सकते हैं कि जो खाने का जायका बढ़ाती है, धनिया, उसे भी आप अभी लगा सकते हैं। ये देखिए हमने पहले जो धनिया लगाई थी उसका आप रिजल्ट देख सकते हैं। और ये धनिया लगी है चौबीस बाई छत्तीस, मतलब दो फीट बाई तीन फीट के ग्रो बैग में। और सामने आप देख रहे हैं तो ये खाली ग्रो बैग है, इसमें भी हम धनिया लगाने वाले हैं। पहले इसमें पालक लगी थी, तो आप अभी पालक भी लगा सकते हैं, बहुत अच्छा समय है। और ये है दो फीट बाई तीन फीट का ग्रो बैग और इसकी हाइट एक फीट है। और इसमें आप धनिया देख सकते हैं कितनी अच्छी हुई है और बहुत ही अच्छी इससे खुशबू आती है। और यहाँ से हमने धनिया को हार्वेस्ट करना भी शुरू कर दिया है, तो आप अभी धनिया लगा दीजिए। धनिया के बीज जर्मिनेट होने में थोड़ा सा ज़्यादा समय लेते हैं, 10 से 15 दिन लग सकते हैं, इसलिए जब भी धनिया लगाएं तो ध्यान रखें। अगर बीज ना उगें तो इंतज़ार आप कीजिए, वेट कीजिए। अगर जल्दी आप उसको हटा देंगे तो हो सकता है आपको परेशानी हो, क्योंकि ये जर्मिनेट होने में थोड़ा ज़्यादा समय लेंगे। यहाँ पे जो आप देख रहे हैं तो ये लगी हुई है जुकीनी। जुकीनी को भी आप अभी सर्दियों के मौसम में लगा सकते हैं। तो ये जुकीनी के चार पौधे हमने लगाए हैं यहाँ पे देखिए, और काफ़ी अच्छी ग्रोथ है। फर्स्ट टाइम मैंने लगाया है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। ये जुकनी ब्लैक ब्यूटी है और मैंने येलो जुकनी भी लगाई है, जो मैं आपको अभी आगे वीडियो में दिखाऊंगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दें, आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है इस तरह की वीडियो बनाने के लिए। अगली सब्जी है जो नवंबर के महीने में लगाई जा सकती है, वह है पत्ता गोभी। तो ये जो आप देख रहे हैं ये लाल पत्ता गोभी है, रेड कैबेज, और इसे हमने इस तरह से जो हमारा रेक्टेंगल ग्रो बैग है, स्पेशली ये ग्रो बैग बालकनी के लिए बनाया गया है, बालकनी में रखने के लिए कम स्पेस में इसमें लगाया है। इसे आप छत पर भी रख सकते हैं। और यहाँ पे ये सारे रेड कैबेज लगी हुई है, मतलब लाल पत्ता गोभी। इसके बाद ये जो आप देख रहे हैं तो ये गोभी है और सामने ये देखिए पूरी गोभी लगी हुई है, तो गोभी भी आप अभी लगा सकते हैं। गोभी के साथ सामने यहाँ पे जो आप देख रहे हैं छोटे इस ग्रो बैग में, इसमें लगी है ये ब्रोकली, और इसकी जो लंबाई है वो पाँच फीट है, ऊंचाई एक फीट है, चौड़ाई भी एक फीट है। इसकी लंबाई पाँच फीट है, ऊंचाई इसकी पंद्रह इंच है, मतलब सवा फीट के आसपास है, और चौड़ाई भी इसकी लगभग सवा फीट के आसपास है। तो ब्रोकली लगी है यहाँ पे, गोभी लगी है और पत्ता गोभी लगी है। इसके बाद हम आगे चलें तो यहाँ पे कुछ हमारे पुराने बैगन हैं, तो आप बैगन जैसे हमने बताया आप अभी लगा सकते हैं। इसके बाद अभी आप लेटस लगा सकते हैं। तो देखिए ये हमने लेटस लगाई हुई है और आप अभी लेटस लगा सकते हैं। लेटस लगाने का काफ़ी अच्छा समय है। लेटस आइसबर्ग, लेटस रोमानी, कई तरह की लेटस आती हैं, तो आप अपने पसंद के हिसाब से लेटस लगा सकते हैं। ये जुकनी लगी हुई है, जुकनी येलो। इसमें मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको जुकनी दिख भी जाएगी। ये जो जुकनी बन रही है ये जुकनी येलो है, जो अभी यहाँ से इसका फल बाहर आ रहा है। इसके बाद मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे हमने लगाया है ब्रूसल स्प्राउट। तो ये पौधे जो हैं वो ब्रूसल स्प्राउट के हैं, तो वो हमने लगाए हुए हैं। कुछ दो पौधे हमने यहाँ भी लगाए हुए हैं इनके। इसके बाद यहाँ पे हमने दूसरी गाजर लगाई हुई है जो कि इस ग्रो बैग में है, तो यहाँ पे भी हमने अभी गाजर ही लगाई है।
और यहाँ की मैं बात करूँ तो यहाँ पे मैंने सरसों लगाई है, अभी आप सरसों भी लगा सकते हैं। देखिए सरसों धीरे धीरे यहाँ से जर्मिनेट होने लगी है। इस तरफ की बात करूँ तो इसमें मैंने धना लगाए हुए हैं, जो कि धना हम खाने में इस्तेमाल करेंगे। जो धना मतलब धनिया में जो फल आते हैं, धना बनते हैं, वो हमने यहाँ पे लगाए हुए हैं। तो सरसों आप लगा सकते हैं, अभी धना भी आप लगा सकते हैं। इसके बाद चलिए आगे आपको दिखाते हैं कि और आप अभी नवंबर के महीने में कौन सी सब्जियाँ लगा सकते हैं। तो आगे आते हैं तो यहाँ आप देखेंगे ये हमने लगाई है लेटस आइसबर्ग। यहाँ पे ये रेक्टेंगुलर ग्रो बैग है तीन बाई तीन फीट का, जिसमें हमने पहले टमाटर वहाँ लगाए हुए हैं, सेम उसी जगह पर ये लगी हुई है हमारी लेटस आइसबर्ग। इसके साथ हमने यहाँ पे लगाई हुई है हमारी गिलकी। तो गिलकी बहुत अच्छा समय है, ये हमने अक्टूबर में ही लगा दी थी। तो अभी देखिए इसमें गिलकी बनने भी लगी हैं। यहाँ पे देखिए ये गिलकी बन रही है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये गिलकी बन रही है। तो अभी आप गिलकी भी लगा सकते हैं। गिलकी के साथ ये है हमारा कद्दू, स्पेशली ये छप्पन कद्दू है और छप्पन कद्दू को भी आप अभी लगा सकते हैं। हमने देखिए एक पौधा लगाया था, कितना अच्छा ग्रो हो गया है। यहाँ आप देख रहे हैं तो ये करेले हैं, करेले छोटे वाले करेले हैं ये। तो इस तरह से करेले भी आप अभी लगा सकते हैं, स्मॉल एंड लॉन्ग दोनों तरह के करेले लगा सकते हैं। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पे आप जब देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख रहे हैं तो ये लंबे वाले करेले हैं और इन्हें लगाया है हमने इन 24 बाई 24 इंच के ग्रो बैग में। करेले को हमेशा बड़े ग्रो बैग में लगाएं क्योंकि इनकी जड़ भी नीचे लंबी जाती हैं। जैसे इनकी बेल आप देख रहे हैं ऊपर की तरफ जा रही है, ऐसे ही जड़ भी काफ़ी बढ़ती हैं। तो करेले लगे हुए हैं तीन ग्रो बैग में। इसके बाद आप अभी लगा सकते हैं लौकी। लौकी बेलवर्गी सब्जियों में आप लौकी, गिलकी, करेला, तोरई, कद्दू, इसको आप अभी लगा सकते हैं। और ये देखिए लौकी के दो दो पौधे लगे हैं इन 24 बाई 24 इंच के ग्रो बैग में। और आप ग्रोथ देखिए एक बार लौकी की कितनी अच्छी है, क्योंकि यहाँ इन्हें काफ़ी अच्छा सनलाइट मिलता है, इसलिए ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी है। लौकी के बाद जो नवंबर महीने में आप लगा सकते हैं वह सब्जी है यहाँ पे मटर। तो ये जो आप देख रहे हैं तो यहाँ पे हमने मटर लगाया है, मैं आपको दिखा दूँ तो मटर यहाँ से देखिए जर्मिनेट भी होने लगा है। यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि आपको थोड़ा-थोड़ा मटर दिख रहा है। तो मैं आपको पास से दिखाता हूँ, कुछ हमारा मटर अभी उगाया है। देखिए ये आप देख रहे हैं तो ये मटर का छोटा सा पौधा बाहर आया है। काफ़ी अब पौधे मटर के जो है यहाँ से बाहर आने लगे हैं। तो मटर बहुत अच्छा लगता है, ज़्यादातर लोगों को पसंद होता है खाने में, तो आप अभी मटर लगा सकते हैं। बाकी मैंने इसमें भी रेड कैबेज और ब्रोकली को लगा रखा है, तो वो भी आप लगा सकते हैं। यहाँ मैं बात करूँ तो यहाँ पे आलू लगा हुआ है, तो आप अभी आलू भी लगा सकते हैं क्योंकि आलू लगाने का समय चल रहा है। आलू और प्याज दोनों आप लगा सकते हैं। तो देखिए ये आलू लगा है और इसका वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पे अपलोड है कि कैसे आप ढेर सारे आलू गमले में उगा सकते हैं। तो आपके राइट साइड पर वह लिंक शो हो रहा होगा आई बटन पर, तो वहाँ क्लिक कर कर आप उसे देख सकते हैं। तो ये आलू है, आप अभी आलू भी लगा सकते हैं। इसके बाद आगे चलें तो यहाँ पे हमने पहले टमाटर लगाए थे जो अब इतने बड़े हो गए हैं। तो टमाटर आप अभी लगा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। पहले आपने नहीं लगाए हैं तो आप अभी भी उन्हें लगा दीजिए। हमने इन्हें लगाए हुए एक महीना हो गया है, तो अभी देखिए टमाटर में फूल भी आ रहे हैं, फल भी बनने लगे हैं। तो टमाटर लगाने का अभी सीज़न चल रहा है। इस तरफ आप देख रहे हैं तो शिमला मिर्च है, ये शिमला मिर्च भी आप अभी लगा सकते हैं। इसके भी पौधे तैयार करने हैं और इस तरह से हमने इसे रेक्टेंगुलर जो ग्रो बैग है छः फीट बाई तीन फीट बाई एक फीट का, इसमें लगा रखी है हमने शिमला मिर्च। यहाँ पे आपको दिखाएं तो ये है हमारी हरी मिर्च, और हरी मिर्च आप देख रहे हैं उनमें कितनी अच्छी ग्रोथ है। आप एक पौधा देखेंगे तो एक पौधे में देखिए कम से कम दस पौधों के बराबर इसमें नीचे से सब ब्रांच आई हुई हैं और इसकी ग्रोथ भी आप देख रहे हैं। और यहाँ से कुछ पौधे हमारे ख़राब हो गए थे जो हमने निकाल दिए हैं, और बाकी के हमारे इतने पौधे काफ़ी हेल्दी हैं और अब इनकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी चल रही है। तो आप इस तरह से अभी हरी मिर्च को भी लगा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हमने लगाया है खीरा। खीरा स्पेशली गर्मियों में होने वाली जो फसल है, लेकिन हमने यहाँ लगा दिया है। अभी देखते हैं ये जो खीरे के बीज हैं ये साल भर हो जाते हैं, तो थोड़ा स्लो ग्रो हो रहा है, लेकिन फिर भी यह अच्छे से बढ़ रहा है। तो अभी आप खीरा भी लगा सकते हैं। खीरा लगाने के लिए भी ग्रो बैग थोड़ा सा बड़ा लीजिए, क्योंकि यह बेल वाली सब्जियों में इसका जो है नाम आता है। तो दोस्तों ये थी आज की स्पेशल सब्जियां जो आप नवंबर के महीने में लगा सकते हैं। इसमें मैंने ज़्यादातर सब्जियां कवर कर ली हैं जो आप अभी आ, सर्दियों के मौसम में अपने होम गार्डन या फिर किचन गार्डन में लगा सकते हैं। आज के वीडियो में हमने बात की सर्दियों में लगने वाली सब्जियों के बारे में, जिसमें मैंने आपको प्रैक्टिकली बताया कि कौन-कौन सी सब्जियां मैंने अपने गार्डन में लगाई हुई हैं और आप भी इनमें से कौन-कौन सी सब्जियां अपने गार्डन में लगा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए जो मैंने इस वीडियो में नहीं दी है तो प्लीज़ कमेंट्स करें। अगर किसी सब्जी के बारे में आपको जानना है तब भी आप कमेंट्स कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट्स का जवाब देने की बिल्कुल पूरी कोशिश करूंगा। साथ में वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और आप अभी कौन सी सब्जियां लगाने की तैयारी कर रहे हैं कमेंट्स करके बताएं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी Gardening.